And welcome to channel knowledge of pharmacy. Amikacin injection का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ब्रांड नेम की बात करते हैं तो Mikacin Mikacin बहुत फेमस ब्रांड है और कोसिन और भी ब्रांड आते हैं जो भी सरलता से आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएं, आप ले सकते हैं। वहीं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करते हैं, यह दवा कैसे कार्य करती है। तो सिंपल सा ये है कि ये इनहिबिट कर देती है, रोक देती है प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस को, बैक्टीरिया के प्रोटीन सिंथेसिस को ये रोक देती है। तो जब बैक्टीरिया को खुराक नहीं मिल पाता है, प्रोटीन नहीं मिल पाता है, यानी पोषण या खुराक नहीं मिल पाता है, तो बैक्टीरिया मर जाता है। तो इस तरीके से ये कार्य करती है। और Amikacin यूज यानी उपयोग में लिया जाता है अगेंस्ट, अगेंस्ट Pseudomonas, Pseudomonas की वजह से जो इन्फेक्शन होते हैं उसको ठीक करने के लिए इसको प्रयोग में लिया जाता है। Pseudomonas या क्लेब, klebsiella, klebsiella का जो इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने के लिए लिया जाता है, या introbacter, introbacter की वजह से जो इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने के लिए, और सेरोटीविया, serratia pro, Proteus, serratia Proteus की वजह से जो होते हैं, या ई, E. coli की, E. coli के डॉक्यूमेंटेस यानी E. coli के द्वारा जो भी इन्फेक्शन होते हैं, जैसे कि पेट के इन्फेक्शन जो होते हैं, लूज मोशन होने लगता है, डायरिया हो जाता है, तो भी इसको प्रयोग में डॉक्टर लेते हैं। या infection of microbacterium organism susceptible to amikacin, उसमें जो, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी बैक-, माइक्रो बैक्टीरियल के जो है, में इसको प्रयोग में लिया जाता है। माइक्रो बैक्टीरियल के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसको प्रयोग में लिया जाता है, जैसे कि बैक्टीरियो इमेस, एमेसिस या सेप्टो, सेप्टिका इमेसिस। इसमें क्या होता है, ये इसमें खून में जो है या ब्लड में जो है इन्फेक्शन हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको ठीक करने के लिए इसको प्रयोग में लिया जाता है। या respiratory tract infection, respiratory tract के द्वारा जो इन्फेक्शन होता है, रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में जो इन्फेक्शन होता है उसमें प्रयोग में लिया जाता है। या बोन्स एंड जॉइंट के इन्फेक्शन में, जॉइंट और बोन के इन्फेक्शन में भी इसको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। या CNS यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम इंक्लूडिंग जो है meningitis में भी इसको प्रयोग में लिया जाता है। या स्किन इन्फेक्शन में, बर्न में, बर्न में भी लिया जाता है। या post operative infection को ठीक करने के लिए डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये जो है कुछ इसके जो है यूजेज की बात हुई। अब कुछ साइड इफेक्ट की बात कर लेते हैं। तो नोजिया यानी मितली आ सकती है, वोमिटिंग उल्टी हो सकती है, हेडक सिर दर्द हो सकता है, ट्रिमर, ट्रिमर मतलब जो है झटके आ सकते हैं, या स्नोफीलिया, स्नोफीलिया का कंडीशन हो सकता है, स्नोफीलिया जो है बढ़ सकती है, या स्किन पे रैशेस हो सकते हैं, नेफ्रोटॉक्सिक हो सकता है, जिनको किडनी की जो है डिजीज हो उनको भी इस, इसलिए नहीं दिया जाता क्योंकि ये नेफ्रोटॉक्सिसिटी भी देता है। और न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेज भी ये हो सकता है, या ओटोटॉक्सिसिटी या एनीमिया, खून की कमी भी हो सकती है। कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। वहीं precaution की बात कर लेते हैं तो जिनको इससे हाइपर सेंसिटिविटी हो, जिनको इससे, इस injection से या अमीनोग्लाइकोसाइड injection है ये, अमीनोग्लाइकोसाइड के ग्रुप से जिनको हाइपर सेंसिटिविटी हो उसको इसे नहीं लेना चाहिए, या रीनल यानी जिसको किडनी की डिजीज़ हो उसको भी इसको प्रयोग में नहीं लेना चाहिए, और प्रेगनेंसी में भी इसको प्रयोग में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में जो है डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, क्योंकि जो है ये फेटस को भी नुकसान पहुंचा सकता है, हेयरिंग लॉस कर सकता है, या जो बच-, बच्चा जो है पैदा होगा तो उसको जो है सुनने में दिक्कत हो सकती। तो ये सब जो है डॉक्टर से प्रेगनेंसी में बता दें, या लैक्टेशन मदर हैं तब भी बता दें। और इसको लेने पर यानी जिसको ये दिया जाता है उनको पर्याप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए। तो ये जो है कुछ इसके precaution की बात हुई। अब बात कर लेते हैं इसके डोज की। तो 15 एम जी पर के जी यानी 15 एम जी पर के जी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग इसको वन डे में देना है, और ये 2 से या 3 बार डिवाइडेड डोज में दिया जा सकता है। तो जो है ऐसे इसको देना है, और maximum dose 1.5 gram per day जो है दिया जा सकता है, या जो जैसा कि आपके डॉक्टर, जैसा कि आपको डिजीज़ है उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है और डॉक्टर जो है इसको जो है जैसे आप आपको प्रिस्क्राइब करें वैसे ही करें। ओके, thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।